अध्यक्षपत पर काबिस होते ही भारतिय जनता पार्टी की बहुत बड़ी उमीद बन गए है राजनाथ सिंग्ग। अध्यक्ष के चंदौली जिले में जन्मे 62 साल के राजनाथ सिंग की उम्र महस 13 साल की थी जब उन्होंने राश्विय स्वैम सेवक संग का दामन थामा। पढ़ाये लिखाई के बाद वो बहुत की की लिक्षरर बने लेकिन संग के साथ रिष्टा जोड़े रखा। धीरे ध बीजेपी के यूथ में यानि भारतीय जनता युवा मोड़्चा की सियासत शुरू कि और 1984 में यूपी में युवा मोड़्चा की अध्यक्ष बने Hagие 1988 में राजनाथ सिंग पहली बार बीजेपी की सरकार बनी into अन्हें शिक्षा मंत्राले की जिम्मेदारी सौंपी घब बतार शिक्षा मंद्री राजनात ने इतिहास की किताबों का सलिमस मतलवा दिया साथी राजनात ने वैदिक गणित को स्कूली किताबों में जगह दि 1994 में राजनाथ पहली बार राज्य सभा के सांसत बने इसके बाद राजनाथ सिंग ने राज्य और केंदर दोनों की सियासत में एहम भूमी का निपाई कभी उनके कंधों पर UP BJP के जिम्मेदारी आई तो कभी वो केंदरिय मंत्री बने और कभी उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री 1997 में राजनाथ UP BJP के अध्यक्ष बने 1999 में एंडिय सरकार में राजनाथ केंदरिय मंत्री बने 2000 से 2002 तक राजनाथ उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री रहे जैसे जैसे वक्त बीत रहा था, पार्टी में राजनात का कड़ बढ़ता जा रहा था, वो जोड़ तोड़ की सियासत में अपनी धाग जमाते जा रहे थे, अब पारी थी सबसे बड़ी जिम्मेदाई थी दसंबर 2005 में लाल कृष्णा अडवानी के स्तीफे के बाद राजनात सिंग बीजेपी के राश्ट्रिय धक्ष बने, नवंबर 2006 में उन्हें फिर से पार्टी की कमान मिली और 2009 तक वो बीजेपी के धक्ष रहे राजनात जब अध्यक्ष बने थे, NDA सत्ता से बाहर हो चुकी थी और पार्टी में हताशा का माहौल थी उन्होंने पार्टी में हिंदुतों एजेंडे की बदौरत संजीवनी डालने का अईलान किया लेकिन मई 2006 में पांच राज्यों में पार्टी का प्रदर्श निराशा जनक रहा लेकिन बाद में यूपी के स्थानीय निकायों में बीजेपी का बढ़िया प्रदर्श न रहा 2007 की शुरुवात में पंजाब में NDA और उत्तरा खंड में बीजेपी ने जीत हासल की उसी साल गुजरात में भी बीजेपी को शानदार जीत हासल हुए 2008 में बीजेपी पहली बार दक्षिन में सत्त में आई करनाटिक में बीजेपी की सरकार बनी इसके बाद मध्यपरदेश और 36 कड़ में बीजेपी की जीत ने राजनाद सिंग को सियासी मजबूती दी राजनाद सिंग में कई خوبیاں हैं तो कई खामियाबी आलोजक मांदे की राजनाद सिंग के गारगाल के दोरान पार्टी की भीदर की सियासत चरम पर रही और बड़े नेताओं की बीच रसा कशी चलती रही जिसका खामियाजा पार्टी को 2009 के चुनाओं में भी भूगतना पड़ा बावजूद इसके राजनाद सिंग का विवादों से कभी नाता नहीं रहा वो साफ छवी के माने जादें जिसका फाइदा उन्हें मिलता रहा है आज तक प्योरो